चार दिन से देश में हलचल मचाने वाले असानी तुफान को लेकर बढ़ा अपजेट है बंगाग की खाड़ी से उठे चक्रवाती तुफान असानी को लेकर मौसम विभाग ने एक बार फिर रेड अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग का कहना है कि असानी आंध्र के तट की और बढ़ रहा है जिसकी रफताद धीरे धीरे तेज हो रही है मौसम विभाग के अलट के बाद प्रिशाशन की टी में सतर्ख है असानी तुफान का असर मंगलवार को भी देखने को मिला विशाखा प्रिटनम से लेकर ओडिशा और बंगाल में कई जगां मूसलाधार बारिश हुई तेज हवाओं के साथ बरसाथ हुई जिसने गाणियों की रफतार पर ब्रेक लगा दिया ओडिशा के खुर्द, गंजम, पूरी, कटक और भदरक जैसे जिलों में मंगलवार को दो से तीन बार बारिश हुई असानी तुफान के दुपैर में आंदर तक पक दस तक देने के पूरे असार है असानी तुफान पर भारत सरकार अलट मोट में है अधिकारी पल-पल का अपडेट ले रहे हैं केंद्री घ्रह सचिप अजेब हला ने असानी सरिम पठने के लिए की जारे ही तरयारियों को लेकर समिक्षा बैठ चकी मौसम विभाग का कहना है के असानी के कारण 120 किलोमीटर पती घ्रहते की रफ्तार से हवाई चलने के साथ-सार बारिश होने के पूरे असार है असानी के बचाव के लिए NDRF की टीमों ने भी मोर्चा समाल लिया है आंदरप्रदेश में 16, पश्यमंगाल में 17 और उडिसा में NDRF की 17 टीमों को तेनाथ किया गया है यह सभी तैयारी मौसम विभाग के असानी को लेकर जारी रैड अलर्ट को देखते हुए की गई है साइक्लोन जो असानी है जैसे कि अभी तक जो लेटेस अपडेट यह है कि इसमें जो हम देख रहे हैं कि यह अभी आंदरा कोस की तरफ बढ़ रहा है उसमें हम देख रहे हैं कि जो आंदरा काकी नाड़ा है उससे जो है जो 210 किलोमेटर दूरी पर है और पंद्रा डिग्री नौर्थ और ब्यासी दशनलों पांट डिग्री इस्ट उसकी पुजिशन है और यह अभी फिला वेस्ट नौर्थ वेस्ट वेस्ट की मूव कर रहा है यह जो साकिलों नहीं कल सुबा मतलब मौर्निंग 11 को यह रीकर्व उसके बाद मौर्निंग 11 को जब यह रीकर्व होना शुरू होगा तब यह हमारे ओडिसा कोस्ट की तरफ आना शुरू होगा आंधरा के लिए अभी अपडेट में रेड मैसेज भी आंधरा प्रदेश के लिए इसु कर दिया गया है तो वहां का एरिया जो का जे अमना शिरी कुलम है विशा का पट नम बंगाल की खाड़ी से उठे चकरवाती तुफान असानी को लेकर अगले 24 घंटे भारी होने वाले हैं आंधर प्रदेश के बाद यह तुफान ओडीसा का रूप करेगा आयमजी के मुताबिक चकरवात के दोपहर तक काकी नाड़ा विशा का पटनम तटों के पास पश्चिम मद्य बंगाल की खाड़ी तक पहुंचने की संभावना है चकरवात की हवा की गती आंधर प्रदेश टत पर 75-85 किलोमीटर प्रतिगंटे से लेकर 95 किलोमीटर प्रतिगंटे और उडीसा टत पर 45-55 किलोमीटर प्रतिगंटे से 65 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ्तार से होगी मौसम विभाग ने मच्छवारों को किसी भी हाल में समुद्र तक से दूर रहने की सला दी है इससे पहले ओडीसा के गंजम जिले में मच्छवारों ने अलर्ट की अंधेकी की और मशली पगड़ने समुद्र में चले गए इसी दूरान पांश नौ समुद्र की लहरों में फस गई और पलट गई इस हादसे में 65 मुच्छवारों की जान बाल बाल बची